चोपड़ा जो किसनी यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ मेरे पैरी बच्चों एंटियने नीट 22 एक्जाम और क्यूसन पेपर के रेगार्डिंग एक एडवाईजरी जारी की है जिसके मैं मैं important points मैं आपको यहां पर बता देता हूँ उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि हर एक एक्जाम की preparation तकरीबन बच्चों की अच्छी होती है मगर सबल वही होते हैं जो tension free होकर एक्जाम देते हैं result जो भी रहे उसकी चिंता मत करो बस आप तो जितना हो सके उतना बहतर करनी की कोसीज करो एक्जाम तो वही है जिसके आपने पहले practice की है वही क्यूसन है जिनके आपको answer देने हैं और आप कई बार उनके answer दे चुके हैं तो वही तो क्यूसन है तो आपको इसमें problem कहां आ रही है आपको tension लेने की आवशकता ही नहीं है आप तो बस tension free होकर चिल होकर exam दो आपकी exam बहुत ही अच्छी जाएगे तो आएए अब हम advisory के बारे में बात कर लेते हैं तो सबसे पहले मैं आपको क्यूसन paper के बारे में जो advisory दी गई है उसके बारे में यहां बता देता हो तो आप इसकी practice कर ही चुके होंगे कि physics, chemistry, botany और geology में section A और section B में दोनों में क्यूसन आएंगे section A में 35 क्यूसन आएंगे section B में 15 क्यूसन आएंगे section A के सभी क्यूसन करना आउशक है तभी आपको marks मिलेंगे और जो section B है उसके 10 क्यूसन आपको करने हैं 5 क्यूसन छोड़ने हैं जो आपको 10 क्यूसन आते हैं वही आप इसमें करें और इसके marks जो है 140 और 40 वैसे ही 180 का हो जाएगा और total 720 का paper हो जाएगा यह आपको सबको पता है इस बार 20 मिनेट्स ज्यादा दे गए हैं पेपर का जो timing है वो 3 hours 20 मिनेट्स रखा गया है अब इसमें जो important बात यह है कि आपको जो section B करना है उसके जो 15 क्यूसन है इनको आप एक बार थ्रोली क्यूसन उसको पढ़ लो जिस क्यूसन पर आप confident है उस पर टिक कर दो कि हमारे 10 पूरे हो गए इसके बाद में इसमें आगे जो section A की जो MCQs है उनमें हर एक क्यूसन के अगर आप correct answer देते हैं हर क्यूसन का तो आपको 4 marks मिलेंगे अगर कोई answer आपका wrong हो जाता है तो इसमें आपका 1 marks कट जाएगा यानि कि negative marking में आपका 1 marks चला जाएगा wrong answer के लिए अगर आप किसी को answer ही नहीं देते हैं किसी question का तो कोई marks कटेगा नहीं इसके 0 marks यानि कोई marks नहीं मिलेगा अब इसमें condition ये लिखी है कि अगर किसी question के जो correct answer है एक से ज्यादा option है correct जैसे A option भी correct है C option भी correct है तो उन candidates को 4 marks मिलेंगे जिनोंने इन दोनों option में कोई एक answer सही किया है अगर किसी candidate ने A, B किया है तो उसको भी मिलेगा और C किया है तो भी उसको 4 marks मिलेंगे ये condition है एक से ज्यादा option correct होने पर यानि कि अगर कोई question error हो जाता है एक से ज्यादा option होते है तो उसमें 4 marks उनी को मिलेंगे जो इन correct में से जो answer देगा इसके बाद इसमें next point ये है कि अगर 4 के 4 ही चारों के चारों option ही A, B, B, C, D चारों option ही अगर correct होते हैं तो 4 marks उस candidate को मिलेंगे जिसने ये question attempt किया है जिसने attempt नहीं किया है उसको कोई marks नहीं मिलेगा next condition ये है कि अगर question ही wrong हो जाता है अगर question ही wrong हो जाता है तो सभी candidates को 4 marks मिलेंगे इसमें चाहे उसने attempt किया हो या नहीं किया हो तो ये तो section A की condition है अब section B की condition की बात कर लेते हैं तो B में मैं पहले ही बता चुका हूँ कि आपको 15 में से 10 करने हैं और इसमें negative marking है तो इसमें जो 3 condition है, 4 condition ये तो पहले वाली हैं अगर आप correct answer देंगे तो 4 marks मिलेंगे, incorrect देंगे तो minus 1 marking आपका marks detect हो जाएगा और कोई answer नहीं देंगे तो उसके नहें कोई answer आपको marks मिलेंगे इसमें next point इसमें भी वही है, अगर option 1 से ज़्यादा सही है अगर 1 से ज़्यादा सही है option तो 4 marks आपको मिलेंगे अगर इसमें 4 option सही है तो उनीं को मिलेगे answer जिन्नोंने ये owe question attempt किया है नेक्स्ट में ये है कि अगर कोई क्यूसन ही गलत हो जाता है तो वो उन कंडिडेट्स को इसके मार्क्स मिलेंगे जिनोंने ये अटेंट किया है जिनोंने ये अटेंट किया है सेक्शन ए में ये दूसरी कंडिशन थी सेक्शन बी में ये दूसरी कंडिशन है कि जो अटेंट करेगा उसी को मिलेगा जबकि सेक्शन ए में था कि अगर क्यूसन ही गलत हो जाता है तो वो सभी को फोर मार्क्स मिलेंगे लेकिन बी के अंदर य एक क्यूसन अटेम्ट किया है उसी को four marks मिलेंगे तो यह क्यूसन के related इन्होंने advisory जारी की है अभी exam related advisory के बारे में हम देख लेते हैं इसमें क्या कहा गया है तो इसमें कहा गया है कि admit card page number one और page number two exam hall में entry के लेकर जाना जरूरी है page number one पर central detail self decoration और undertaking है इसको घर से ही फिल करके लेकर जाना है इस पर passport size का photograph आपको paste करना है और left thumb लगाना है और parents के signature करवाने है page number two पर post card size का photo paste करना है ये सब घर से ही करके लेकर जाएं हो सके तो admit card की दो copy print करवा लें एक copy आपको admission के time में भी काम में आएगी admit card पर जो reporting time लिखा है उस पर पहुंचे एक बच के 30 minute पर get close हो जाएगा उसके बाद entry नहीं दी जाएगी हो सके तो exam center का एक दिन पहले visit कर लें अब इसमें आपको एक original photo identity लेकर जानी है तो इसके अंदर government द्वारा issue जो भी photo ID है वो आप लेके जा सकते हैं इसमें pen card, driving license, water ID, 12th board का admit card या registration card, passport, आधार card जिसमें photo लगा हो e-adhar, रासन card, आधार enrollment number जिसमें photo लगा हो या फिर इसके अलावा government द्वारा issue की वी और भी ID हो सकती है अब ये जो ID है ये आपको originally लेके जानी है attested और scanned copy नहीं चलेगी mobile में भी लेकर जाएंगे तो ये valid नहीं होगा ID पूरूट जो omar seat है original और office copy दो copy वहां मिलेगी वो आपको वही invigilator को handover करनी है आप अपने साथ सिरफ test booklet लेकर आएंगे exam finish होने के बाद जब आपको exam finish होने के बाद में जाने के लिए कहा जाएगा तभी आप exam center यानि अपने seat छोड़ सकते हैं next में इसमें जो attendance होगी biometrics से होगी और इसमें जो allowed item है वो है एक तो personal transparent water bottle आप ले जा सकते हैं additional photograph आपको लेकर जाना है वहाँ attendance seat पर चिपकाना है ये जरूरी है इसके बाद आप ले जा सकते हैं personal hand sanitizer 50 ml का इसके बाद आप ले जा सकते हैं admit card में जो self declaration है वो आपको लेकर ही जाना है जिस पे page number two पर post card size passport size का photo है और page number one पर शोरी page number one पर passport size का और page number two पर post card size का photo आपको चिपका कर लेकर जाना है इसके बाद में जो pwd candidates हैं उनके लिए instructions हैं कि वो अपना pwd का certificate लेके जाएंगे अगर किसी को scribe allow है तो nta ही उनका scribe इसमें वो scribe provide करेगा आप अपना scribe नहीं ले जा सकते हैं इसमें pwd candidates इसके बाद में आपके लिए electronic device allow नहीं है mobile phone नहीं है और बाकी जो information bulletin में prohibited items से वो allow नहीं है ये मैंने पहले बता दिया है कि कौन-कौन से आपको आइटम लेकर नहीं जाने है कोविड-19 की regarding जो भी है जैसे की social distancing N95 mask आपको center पर मिलेगा इसके बाद में आपको sanitizer का use करना है तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखने हैं ये center पर आपको guide भी कर दिया जाएगा वहाँ पर इसके बाद में जो और सारे doubts हैं ये अगर आप तीन item लेकर जाएंगे जो मैंने कल के वीडियो में भी बताया था admit card लेकर जाएंगे उसके बाद में एक photo लेकर जाएंगे पासपोर्ट size का photo लेकर जाएंगे और original ID ये तीनों चीज आपको लेकर जाने ही इनके बिना entry नही आपका एक्जाम अच्छा होगा best of love